पिछले एपिसोड में वो डीमन हाओचेन के ऊपर काफी गुस्सा हो गया था और फिर वो तुरंत वहां पर अपने डीमन हेल के पावर का यूज करने लगा था। इसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे डीमन बाहर आने लगते हैं और वे चारों तरफ से हाओचेन के ऊपर अटैक करने की कोशिश करने लगे थे। तब इसे देख हाओचेन भी इनका सामना करने के लिए रेडी हो जाता है और वो किसी तरह से इनके ऊपर अटैक करते हुए खुद को इनके अटैक से बचाने लगता है। लेकिन तभी अचानक से प्रिंसेस you भी यहाँ पर आकर इसके ऊपर अटैक कर देती है, जिसके वजह से हाओचेन की स्वॉर्ड अब उसके हाथ से अलग हो गई थी और फिर वे सभी डीमन हाओचेन को चारों तरफ से पकड़ लेते हैं। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि प्रिंसेस हुई हाओचेन के स्वॉर्ड को उसके सामने रख देती है और फिर वो डीमन से कहती है कि मैंने यहाँ के प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया और इसीलिए मैं अब यहाँ पर तुम्हारी हेल्प करने के लिए आई हूँ। लेकिन हम देखते हैं कि उस डीमन को इसके हेल्प की बिल्कुल भी जरूरत नहीं होती, इसीलिए वो उससे कहने लगता है कि तुम इसकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर छोड़ दो क्योंकि मैं खुद इसे हैंडल कर लूंगा। लेकिन इस पर प्रिंसेस you उससे कहती है कि तुम्हें इसकी बिल्कुल जरूरत है और फिर वो इसके ऊपर लॉ सील के पावर का यूज करते हुए कहती है कि इसे स्पेशली तुम्हारे लिए ही यूज किया जाएगा। अब इसके वजह से उस डीमन की सारी पावर इसके अंदर कैद होने लगती है, जिसे देखते ही वह पूरी तरह से हैरान हो गया था और फिर वो कहने लगता है कि अचानक से मेरे साथ में क्या होने लगा। लेकिन इसके बाद हम देखते हैं कि वो इसके बारे में कुछ भी नहीं कर पाता क्योंकि इसके वजह से उसकी डिमोनिक पावर भी इसमें एब्जॉर्ब हो गई थी और इसीलिए वो प्रिंसेस you के ऊपर गुस्सा होते हुए कहता है कि मैं अब तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। अब इतनी बात कहने के तुरंत बाद वो इसके ऊपर अटैक करने के लिए भी आ जाता है। लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि हानियू ने इसके ऊपर अपने लाइट ग्रेविटी के पावर का यूज कर दिया था, जिसके वजह से वो डीमन इसके सामने कुछ भी नहीं कर पाता और अब इस तरह से यहाँ पर उसकी बहुत सारी पावर इसमें एब्जॉर्ब हो जाती है। तभी प्रिंसेस हुई इसके पावर को हाओचेन को देते हुए कहती है कि अब इसकी पावर तुम्हारी हो गई, जिसके बाद हम देखते हैं कि वो डीमन इसके लिए प्रिंसेस हुई के ऊपर काफी गुस्सा होने लगा था और फिर उसे कहने लगता है कि तुमने हमें धोखा दिया। लेकिन तभी हम देखते हैं कि वे तीनों अब एक साथ में मिलकर इसके खिलाफ में फाइट करने के लिए रेडी हो गए थे। वहीं उधर दूसरी डीमन भी अपने पावर का यूज करके वेंग युआन के ऊपर अटैक कर देती है, जिसे देख सीमा सियान भी इसके ऊपर अटैक करने के लिए रेडी हो गया था और फिर वो तुरंत अपने पावरफुल वज्रा फिस्ट का यूज करके इसके ऊपर अटैक कर देता है। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि उस डीमन ने इसके अटैक को बहुत ही आसानी से रोक लिया था। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि जेंग भी अपने पावर का यूज करके इसके ऊपर अटैक करने के लिए रेडी हो गया होता है और फिर वो तुरंत अपने स्काई ब्रेकिंग ब्लो का यूज करके इसके ऊपर अटैक कर देता है। लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि उस डीमन ने अपने दूसरे हाथ से इसके भी अटैक को रोक लिया था और इसीलिए वे दोनों एक साथ मिलकर भी इसका कुछ नहीं कर पाते। लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि वेंग युआन फिर से इसके ऊपर अटैक करने के लिए रेडी हो गई होती है, जिसे देखा वो डीमन भी इन दोनों को छोड़कर उसका सामना करने के लिए रेडी हो गई थी और वो इस बार भी इसके अटैक को बहुत ही आसानी से रोक लेती है। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि वे इतने आसानी से इसके सामने हार मानने वाले नहीं होते और जेंग तुरंत अपने होली इम्पैक्ट के पावर का यूज करके इसके ऊपर अटैक करने के लिए रेडी हो जाता है। तो अब इसे देख वो डीमन इनके ऊपर और भी ज्यादा गुस्सा होने लगती है, जिसके बाद सीमा सियान अपने लाइटनिंग फिस्ट का यूज करके इसके ऊपर अटैक करने लगता है और इस तरह से इन दोनों के बीच में फिर से बहुत ही शानदार तरीके से फाइट होने लगती है। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि वेंग युआन भी अपने जायंट सील का यूज करके इसके ऊपर अटैक कर देती है, लेकिन इसके वजह से वो डीमन अब इनके ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है और वो इनसे कहने लगती है कि शायद तुम इस तरह से नहीं मानोगे और इसीलिए ऐसा लगता है कि अब तुम्हें मुझे अपने असली पावर को दिखाना ही पड़ेगा।
अब इतनी बात कहने के बाद वो अपने डीमन गॉड के सील को अनब्लॉक कर देती है, जिसके पावर के सामने इन तीनों की कंडीशन काफी खराब होने लगी थी और वो डीमन इनसे कहती है कि अब तुम हेल में जाने के लिए रेडी हो जाओ। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि वे इतने आसानी से इसके सामने हार मानने वाले नहीं थे, इसीलिए वो जैसे ही इनके ऊपर अटैक करने के लिए आती है वे भी उसका सामना करने के लिए रेडी हो जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि सीमासियान और वेंगजुआन उसे सामने से रोकने के लिए चले गए थे, लेकिन तभी इसी वक्त जेंग उसके पीछे जाकर लॉ सील के पावर का यूज करने लगता है और अब इस तरह से लॉ सील की पावर उस डीमन के पावर को अपने अंदर एब्जॉर्ब करने लगती है। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि वह डीमन भी काफी परेशान हो गई थी और फिर कहने लगती है कि अचानक से मेरी पावर गायब कैसे होने लगी। लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि वो गुस्से में इनके ऊपर अटैक करने लगती है, जिस पर जेंग उससे कहता है कि तुमने रूल के बियॉन्ड वाले पावर का यूज किया और इसीलिए अब तुम यहाँ पर कुछ भी नहीं कर पाओगी। अब इस तरह से हम देखते हैं कि जेंग ने लॉ सील का यूज करके इसके पावर को एब्जॉर्ब कर लिया होता है, लेकिन इसी के साथ वो डीमन भी इसके ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा हो गई थी और फिर वो कहती है क्या सच में तुम्हें लगता है कि तुम इस तरह से मुझे हरा पाओगे। इसके बाद हम देखते हैं कि वो बहुत गुस्से में जेंग के ऊपर अटैक कर देती है, जिसे रोकने के लिए जेंग भी अब उसके सामने कुछ भी नहीं कर पाता और इसके अलावा उसकी एब्जॉर्ब की गई पावर भी यहाँ पर नीचे गिर जाती है। लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि सीमासियान और वेंगजुआन इसके ऊपर अटैक करने के लिए फिर से आ गए थे, जिसे देख वो डीमन भी इनका सामना करने के लिए रेडी हो गई होती है और फिर वो अपने पावरफुल पंच का यूज करके वेंगजुआन के ऊपर अटैक कर देती है। तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि सीमासियान भी इसके ऊपर अटैक करने की कोशिश करता है, लेकिन इस बार भी उस डीमन ने इसके अटैक को बहुत ही आसानी से रोक लिया था और इसके अलावा वो इसके ऊपर अटैक करके उसे जख्मी भी कर देती है। इसके बाद हम देखते हैं कि वो फिर से इसके ऊपर अटैक करना चाहती थी, लेकिन यह देखते ही सीमासियान तुरंत वहाँ से साइड हो जाता है। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि वो इसके गुस्से के सामने कुछ भी नहीं कर पाता और वो डीमन फिर से इसके ऊपर अटैक करके उसे जख्मी करने लगती है। लेकिन तभी इसी बीच हम देखते हैं कि उसकी नजर उसके अंदर से एब्जॉर्ब किए गए पावर के ऊपर जाती है, जिसे देख वो याद करने लगता है गॉड हेड ने कहा था कि लॉ सील जिस पावर को एब्जॉर्ब करेगा वैसे भी उसके पावर का यूज कर पाएंगे। इसके बाद हम देखते हैं कि सीमासियान तुरंत उसके पावर को अपने बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है और कहने लगता है कि जरा मैं भी तो इसके पावर को फील करूं। अब इस तरह से हम देखते हैं कि वो इसके पावर के वजह से सीधे लेवल सेवन के पीक में पहुंच गया था, जिसे देख वो डीमन भी पूरी तरह से हैरान हो जाती है और फिर सीमासियान उससे कहता है कि अब तुम मेरा सामना करने के लिए रेडी हो जाओ। इसके बाद हम देखते हैं कि सीमासियान उस डीमन के ऊपर अटैक करने के लिए चला जाता है, लेकिन इस बार वो डीमन इसके बढ़े हुए पावर के सामने कुछ भी नहीं कर पाती और अब सीमासियान इसके ऊपर भारी पड़ने लगा था। जिसके बाद हम देखते हैं कि इस बात से वो डीमन काफी गुस्सा हो जाती है और फिर वो अपने डीमन फॉर्म में आते हुए कहती है कि ऐसा कैसे हो सकता है। इसके बाद हम देखते हैं कि वो अपने डीमन फॉर्म में आते हुए सीमासियान के ऊपर अटैक करने के लिए रेडी हो गई थी, लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि सीमासियान को इसके बारे में ज्यादा चिंता नहीं होती और वो कहने लगता है कि क्या यही तुम्हारा असली नेचर है। इसके बाद वो डीमन अपने फुल पावर का यूज करते हुए सीमासियान के ऊपर अटैक करने के लिए आती है, लेकिन इस बार वो इसके सामने कुछ भी नहीं कर पाती और सीमासियान उसे बहुत ही आसानी से मार देता है।
अब इस तरह से हम देखते हैं कि वो डीमन इनहेरिटेंस क्राउन में चेंज हो गई थी, जिसे देख सीमा सियान कहने लगता है कि वह तो केवल एक ही पंच में ढेर हो गई। लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि अचानक से उस डीमन की पावर इसके अंदर से गायब हो जाती है, जिसे देख वो कहने लगता है कि ये इतनी जल्दी गायब कैसे हो गया। तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि जेंग इनहेरिटेंस क्राउन को इनके सामने लेकर आता है और फिर इनसे कहता है कि तुम में से कौन इसे लेना चाहेगा। तो अब इस पर सीमा सियान उससे कहता है कि मेरे पास में तो पहले से ही एक है, इसीलिए मैं इसके बारे में बिल्कुल भी लालच नहीं करना चाहता। जिसके बाद जेंग वेंगयुआन से कहता है कि इसके पास में स्ट्रेंथ इंचेंटमेंट वाली एबिलिटी है, इसीलिए मुझे ऐसा लगता है कि यह तुम्हारे जाइंट सील के लिए काफी अच्छा होगा। तो अब इसकी ऐसी बात सुनकर वेंगयुआन इसे लेने के लिए रेडी हो जाती है और इसी के साथ वो इसके लिए चेंग को thank you भी कहती है। लेकिन इसके बाद हम देखते हैं कि इन्होंने भी यहाँ के एनर्जी कोर को बंद कर दिया था, ताकि इस तरह से बाकी डीमन को लगे कि वे इस टेम्पल को डिस्ट्रॉय करने में कामयाब हो गए हैं। तो अभी जेंग इनसे कहता है कि वैसे तो अब हमने अपने मिशन को कंप्लीट कर लिया है और इसीलिए हमें यहाँ से टेम्पल में वापस चलना चाहिए। जिसके बाद हम देखते हैं कि वे तीनों तुरंत टेलीपोर्ट होकर टेम्पल में वापस आ जाते हैं, जहाँ पर इनको देखते ही गॉड हेड इनसे कहने लगती है कि तुमने इस मिशन के लिए काफी मेहनत किया। तो अभी सीमा सियान कहता है कि क्या मिशन को कंप्लीट करके वापस आने वाले हम पहले हैं, जिस पर गॉड हेड इनसे हाँ कहती है और उसी के साथ वो इनके इतने मेहनत के लिए thank you भी कहती है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि सर अभी भी उस डीमन के साथ में फाइट करने की कोशिश कर रही थी और वहाँ पर उन दोनों के बीच में बहुत ही शानदार तरीके से फाइट हो रही होती है। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि उस डीमन को मारना इतना आसान नहीं होता, क्योंकि सैर तो उसके ऊपर अटैक करने के लिए अपने तरफ से पूरी कोशिश कर रही थी, लेकिन असल में उस डीमन की स्पीड सैर से बहुत ज्यादा होती है, इसीलिए वो इसके हर एक अटैक से खुद को बहुत ही आसानी से बचा लेता है और सैर काफी कोशिश करने के बाद भी उसका कुछ नहीं कर पा रही थी। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लिनसिन भी अपने पावर का यूज करके डीमन के ऊपर अटैक करना चाहता था, लेकिन चेन के समन किए गए पिग और सीपू से काफी परेशान करने लगते हैं, इसीलिए वो चेन से कहने लगता है कि प्लीज तुम उनको यहाँ से ले जाओ। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वो डीमन अभी भी सैर के अटैक से खुद को बहुत ही आसानी से बचा रहा होता है और इसी के साथ उससे कहने लगता है कि तुम्हारे टीममेट तो सच में काफी अजीब है, लेकिन इस पर सायर उससे कहती है कि तुम अपना मुंह बंद रखो। जिसके बाद हम देखते हैं कि वो डीमन भी अपने पावर का यूज करके सायर के ऊपर अटैक करने लगा था, जिसे देख अब सायर भी इसका सामना करने के लिए रेडी हो जाती है और वो किसी तरह से इसके हर एक अटैक से खुद को जख्मी होने से बचाने लगती है। इसी के साथ हम देखते हैं कि वो अपने क्लोन टेक्निक का यूज करके इसके ऊपर अटैक भी करना चाहती थी, लेकिन यह देख वो डीमन भी पूरी तरह से अलर्ट हो गया था और हम देखते हैं कि वो इसके सारे क्लोन को बहुत ही आसानी से मार भी देता है। लेकिन तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि सायर फिर से इसके ऊपर अटैक कर देती है और वो इस बार अपने अटैक से इसे जख्मी करने में कामयाब हो गई थी। तो अब इसे देख वो डीमन उससे कहने लगता है कि शायद मैं इस तरह से तुम्हारा सामना नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि ऐसा लगता है कि तुम्हारी स्पीड सच में मुझसे भी ज्यादा है। और अब इतनी बात कहने के बाद वो अपने डीमन गॉड के सील को अनब्लॉक करने लगता है। अब इसका अगला पार्ट भी कुछ देर में अपलोड हो जाएगा, लेकिन अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना और अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी जरूर कर देना।